दनूरासिवालों सोभाग्य उसी को बिलता है जिसने अपने आपको उस काबिल भनाया है और यह बाद भी सच है कि अपनी काबिलियत को पूरी दुनिया में बस केवल आप ही पहचान सकते हैं इसलिए जिवन की संभाव नावों को देखते रहे जुनागर और गिनारी के और से प्रदिब महता का जैगरुदाद धनूरासिवालों जिवन की सारी संभाव नावों को अपने पक्ष में करने के लिए गरहु का सयोग बिशिस तोर पर चाहिए होता है यदि हम प्रक्रूति के नियमों के प्रतिकुल चलेंगे तो हमारे जिवन में नाना प्रकार की कटनेया आती ही रहेगी यदि हम पूर्ण शुक शान्ति के साथ प्रगती सम्रुद्धी इस वर ये प्राप्त करना चाहते हैं तो हमें जोति सास्तर के नियो मुका पालन करते हुए जीवन ब्यतित करना चाहिए कुनली में बन रही यूती प्रतियूती भयंकर दोसों से बचना चाहिए दोस्तो इस वीडियो में हम जानेगे धनुरासिफल जनवरी 2030 केसा रहेगा आपके लिए वेसे तो मैंने कई सारी बड़ी बविश्यवानी की है और सारी सज भी हुई है मैंने गुजराद चुनाव से पहले सितंबर में ही बविश्यवानी करती हुई कहा था राहुल गांदी की बारत जोड़ो यात्रा के बावजूद कोंग्रिस को हार का सामना करना पड़ेगा भारती जन्ता पार्टी बिज़े होगी और मेरी ये बविश्यवानी सत प्रतिसत सही साबित हुई आप चाहे तो 18 सितंबर 2022 के दिन गुजरात को लेकर मैंने जो बविश्यवानी की थी वह वीडियो ओपर क्लिक करके देख भी सकते हैं और आज भी धनुरासी के लोगों के लिए बविश्यवानी करने जा रहा हुँ तो वीडियो स्किप के बिरा जरूर देखिएगा के इंद्रित करने के लिए अउशर लेकर आ रहा है क्योंकि 17 जनवरी से ही आप शनी के प्रभाव से पूर्ण रूप से मुक्त हो जाएगे तो दूसरी ओर दन के देवी महालक्समी की भी पूर्ण कृपा आप पर बनी रहेगी जिसके कारण अम महान सल्तनत के धनवान राजा बन सकते है यानि आप इस तरह से समझ सकते है कि एक जनवरी से ही आपके जिवन में परिवर्तन की सुनामी आ जाएगी क्योंकि आपके कर्मक्षेत्र पर व्यापार में जिस जगह पर आप वेवसाई कर रहे हैं वहाँ पर आश्चरी अजनक रूप से धन में बुरुद्य होगी और जिनके माता पिता नोक्री पर है उन्हें शलीरी में बृति की रुप में, बोनुस की रुप में या फिर अन्य कामों के चलते लाब की संभावना बन रही है निश्ची तोर पर पुरे जनवरी के दोरान आपको अपने प्रयासुब उपलब्दियों के लिए प्रसंसा प्राप्त होने वाले है आप लिखकर ले सकते हैं कि आपकी लोग प्रयाता का बरपुर आनन अब उठाने वाले है खासतोर पर जो फिल्म जगत से जुड़े हुए है जो स्पोर्ट से जुड़े हुए है जो होटल, मेनेजमेंट, यातायाद, मेडिकल, टूरिजम, एवं रेल एस्टेर से जुड़े हुए है बहर न केवल धन से माला माल हो सकते हैं किन्तो आने वाले समय के लिए भी बड़े-बड़े कोंट्रेक्ट आपको मिल सकते हैं जिनके दवरा आपके आने वाला समय पुर्ण रूप से बदल सकता है धनुरासिवालो 7 जनवरी से लेकर 13 जनवरी की बीच में लंबे समय से दिल में दबे किसी इचा की पूरे हुनी की भी प्रबल संभावना बन रही है चाहे वह बेदेश में स्तित होने के लिए स्थाई रूप से निवास करने के लिए जो बेदेश में कुछ बड़ा करना चाहते हैं उनके लिए जिनको प्रोपर्टी बेचने है या फिर जो प्रोपर्टी बरसों से बेचना चाहते हैं वह बिकने के रूप में ब्यापार के कर्ज के लिए प्रयास कर रहे थे उन्हें कर्ज उपलब्द होगा कार्य की धुरद फुरद नगत पेसे मिलेगे तो तेरा जनवरी के बार बाइस जनवरी के बेजबी दिल खुश करने वाले फाइदेमंद सोधे होने वाले हैं यकीनन आप करियर वर सामाजिक हैस्ट के खेत क्योंकि नोकरी सरकार रूरादनीती से बहत उपनलाब देने वाले स्वयम सुर्य आपके द्वीतिय भाव यानिकी धनभाव में बिराज मान है जिसके कारण जो लोग नोकरी से सम्मंदित परिवर्दन चाहते हैं या फिर अधिकारी की वज़े से नोकरी बदलना चाहते है तो आपको इच्छी जगह पर जोब करने का मौका मिलेगा हलाकि IT, Medical, Engineering, Tourism एवं E-Commerce से जुड़े लोगों को भी International एवं Multinational कंपनियों से जोब का ओफर मिल सकता है यहां तक कि अब आप वह खुशी-खुशी शुवकार करते हुए फरवरी के अंदर जोइन भी कर सकते हैं दोस्तों 18 जनवरी के बाद एक एसा चमतकार भी हो सकता है कि वह आपके पूरी जिन्गी बदल सकता है जिहां आपकार येक सेत्र के लिए जरूरी चीज़े से लेने के लेकर सेर्ड मार्केट में भी अपनी किसमत आजमा सकते हैं गुपतधन, धलाली, कमिर्सन या टेबल क के नीचे होने वाले सोधे हो सकते हैं जिसे सबलता आपके गदम चुम सकती है लेकिन दोस्तों मैं हमेशा से कहता हूँ कि हर व्यक्ति की कुनली में श्रुयोग या दुर्योग बिद्यमान रहते हैं जो व्यक्ति की बरपुर मेहनत को सबल नहीं होने देते हैं इसलिए कुनली का विशलेशन अवश्य करवाए दनुरासे के जो यूवा है या फिर जो जीवन के मध्यकान तक पहुच चुके हैं वह भी रंग बे रंगे दुनिया के नजारे देखने के लिए तैयार हो जाए जिहाँ पूरे जनवरी के दुरान प्यार, रोमान, सम्मनिद माबले आपको पूर्ण तहप्यस्त रखेंगे प्रियसे मुलाकात होती रहेगी हलाकि सब्तमेश बूद्ध होने के कारण और वह देहभाव में होने के कारण आपको प्रेम सूख, देह सूख से बंचित नहीं रिष्टे बन सकते हैं, दनुरासिवालों जिनके साथ आपके सम्मन्ध दोस्ती तक पहुच गए हैं, वहब जल्द ही बिक्सित सम्मन्धों में बदलने वाले हैं, खास तोर पर बहयवा जो रिलेसंसिप में हैं, उन्हें बड़ी सर्प्राइज गिप्ट मिलने वाले हैं, लेकिन धनुरासिवालों यदे जनवरी में कोई विवाह का रिस्ता आपके लिए आता है, तो कुंडली मिलान के बगेर आगे कदम बढ़ाना आपके लिए वेसा ही होगा जिससे अंधेरे में खाई में गिनना, इसलिए सलाह लेना आपके लिए अनिवारी रहेगा, वैसे जनवरी आपके लिए सुब है, लेकिन दोस्तों पूरे मेहने के दोरान छोटी-छोटी चीजों से स्वयम को परेशान न करें, क्योंकि ज्यादातर बाते आपको चिर जड़ाहत पेदा करने वाली हो सकती है, और हाँ, आपके परदे के पीछे अब बेहत गतिवीद्या बनता है, और कमेंट बोक्स में आप अपने सुजाव दे सकते हैं, मैं सभी कातो जवाब नहीं दे सकता, लेकिन जो अच्छी कमेंट लगे, उनका जवाब देने की कोशिश करता हो, आज के लिए इतना ही, मिलते है नए वीडियो में, जै गुरुदत, जै गिन्नारी